बहुत समय पहले की बात है, किसी राज्य में एक राजा रानी थे। राजा बहुत ही प्रजापालक था। वह खुशी खुशी अपना राज संभालता था। वह अपनी रानी से बहुत प्यार करता था। रानी भी राजा को पूर्ण सम्मान देती थी। राजा अपनी रानी से इतना अधिक प्रेम और लगाव रखता था कि यदि वे एक पल भी रानी को नहीं देखते थे तो बेचैन हो जाते थे। अगर रानी कुछ देर के लिए भी कहीं काम से भी चली जाती थी तो उन्हें घबराहट होने लगती थी। इसी तरीके से धीरे धीरे समय बदलता है। रानी गर्भवती होती है और 9 महीने में एक पुत्री को जन्म देती है। लेकिन पुत्री को जन्म देने के बाद ही रानी की मृत्यु हो जाती है। जब ये समाचार राजा को मिलता है तो वह बहुत दुखी हो जाते हैं। उन्हें रानी की मृत्यु का इतना दुख होता है कि वह अपनी पुत्री को ही उसके लिए दोषी मानने लगते हैं कि इसी के कारण मेरी रानी मुझे छोड़कर चली गई है। और वो उससे इतनी नफरत करने लगते हैं कि उसे देखना भी पसंद नहीं करते। वह दाई से यहाँ तक कह देते हैं कि इसे मरवा दो, मैं इसका मुख तक नहीं देखना चाहता। इसी की वजह से रानी मुझसे दूर हुई है, ये तो कुलक्ष्मी है। यह सब सुनकर दाई को उस बच्ची पर बहुत दया आती है। वह सोचती है, फूलों से भी कोमल इस राजकुमारी को राजा ने त्याग दिया, इसमें भला इस नन्ही सी जान का क्या दोष है। फिर दाई राजा से विनती करती है, हे महाराज, आप कुछ मत कीजिए, मैं इस राजकुमारी को पालूंगी, वह इस महल में रहेगी, आप इतना बड़ा अनर्थ मत कीजिए। दाई के समझाने पर राजा समझ गए। राजा ने अपनी पुत्री को मारने का विचार छोड़ दिया और दाई उसका पालन पोषण करने लगी। धीरे धीरे वह कन्या थोड़ी बड़ी होने लगती है। अपने ही महल में रहकर वह दिन भर काम करती रहती थी, जैसे कि वो राजा की नहीं बल्कि किसी नौकर की बेटी हो। राजा उसे दुत्कारते रहते और उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे। फिर राजा ने दूसरी शादी कर ली और दूसरी रानी महल में आ गई। राजा इस रानी से भी बहुत प्यार करते थे। धीरे धीरे समय बीता और इस रानी ने भी एक कन्या को जन्म दिया। राजा अपनी इस पुत्री को पाकर बहुत खुश थे, क्योंकि इसके जन्म लेने के बाद इसकी मां बिल्कुल सही सलामत थी। राजा ने अपनी पुत्री का नाम लक्ष्मी रखा और अपनी पहली बेटी का नाम कुलक्ष्मी रखा था। राजा की दोनों बेटियां महल में पलने बढ़ने लगी। एक बेटी राजकुमारी की तरह और दूसरी बेटी नौकरानी की तरह रहती थी और इसी तरह समय निकलता रहता है। राजा की दोनों बेटियां विवाह के योग्य हो जाती हैं। एक बार की बात है, कुलक्ष्मी बाहर सफाई कर रही थी।
तो वह कुछ साधु महात्माओं को पूजा पाठ करते हुए और प्रवचन देते हुए देखती है। उसे बहुत उत्सुकता होती है। वह सारा काम छोड़कर वहां चली जाती है और वहां बैठकर प्रवचन, भजन, कीर्तन सुनती है। उसे वहां बहुत अच्छा लगता है। अब तो वह हर रोज काम के बाद समय निकालकर वहां चली जाती थी, जहां वे ज्ञान की बातें सुनती, कथा कहानी सुनती और पूजा पाठ करती थी। उससे वह भी बहुत ज्ञानी हो जाती है और वह हर रोज भगवान शिव को जल चढ़ाती और माँ पार्वती और माँ लक्ष्मी की पूजा करती थी। एक बार राजा के मंत्रियों ने कहा, हे महाराज, आपकी पुत्री अब बड़ी हो गई है, अब इसका विवाह कर देना चाहिए। राजा ने कहा, ठीक है, मैं इसके बारे में रानी से बात करता हूँ। राजा ने रानी से बात की तो रानी ने कहा, महाराज, अगर आपको कुलक्ष्मी के लिए लड़का देखना ही है तो अंधा लड़का देखना, क्योंकि ये तो कुलक्ष्मी है, जहां भी जाएगी उसका जीवन बर्बाद कर देगी। तो क्या जरूरत है अच्छा घर देखने की। अच्छे घर में जाएगी तो वहां भी बसा बसाया घर बर्बाद कर देगी। इससे तो अच्छा है कि पहले से ही इसकी शादी अंधे, लंगड़े, लूले या किसी गरीब से कर दें। रानी का यह सुझाव राजा को अच्छा लगा। राजा ने अपने पंडित से कहा कि वो जाए और कुलक्ष्मी के लिए कोई गरीब लड़का ढूंढ कर ले आए, जिससे कुलक्ष्मी का विवाह करा दिया जाएगा। पंडित वर ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। चलते चलते पंडित को एक भिखारिन दिखाई देती है। उस भिखारिन का लड़का अंधा था। पंडित ने सोचा यह रिश्ता अच्छा रहेगा और पंडित भिखारिन के पास गया और कहा, क्या तुम अपने पुत्र का विवाह करना चाहोगी? तो भिखारिन ने कहा, पंडित जी, मैं अपने पुत्र का विवाह कैसे कर सकती हूँ, ये तो अंधा है। तो पंडित ने कहा, देखो, तुम्हारे पुत्र के लिए राजा की बेटी का रिश्ता आया है, तुम्हारे तो भाग्य ही खुल जाएंगे। यह सुनकर भिखारिन खुश हो गई और अपने पुत्र का विवाह करने के लिए तैयार हो गई। फिर राजा अपनी बड़ी पुत्री का विवाह उस अंधे लड़के से कर देते हैं। कुछ दिनों बाद राजा अपनी छोटी बेटी का विवाह भी एक राजकुमार के साथ बड़ी धूमधाम से कर देते हैं। अब राजा की दोनों बेटियां अपने अपने ससुराल चली जाती हैं। जब कुलक्ष्मी अपने ससुराल पहुंचती है तो देखती है कि वहां तो कुछ भी नहीं है, खाना कैसे बनेगा।
और फिर कुलक्ष्मी ने अपनी सास से कहा, सासू माँ, मेरी माँ ने जो चावल खरद में दिए हैं मैं उन्हें ही बना लेती हूँ। सास ने कहा, ठीक है। और फिर कुलक्ष्मी ने चावल बनाकर अपनी सास और पति को खिला दिए और खुद भूखे पेट ही सो गई। चावल इतने नहीं थे कि वह भी खा सके। सुबह होती है तो उसकी सास और पति दोनों भीख मांगने के लिए चले जाते हैं। शाम को जब दोनों वापस आते हैं तो कुलक्ष्मी अपनी सास से कहती है कि माँ जी, आप लोग भीख मांग कर लाते हैं, इतने से हमारा गुजारा नहीं होता। आप अगर आज्ञा दें तो मैं भी कुछ काम कर लूं। तो सास ने कहा, बहू तुम तो एक राजकुमारी हो, तुम ये कैसे कर पाओगी? तो कुलक्ष्मी ने कहा, हाँ थोड़ी मुश्किल तो होगी पर मैं कर लूंगी, आप किसी प्रकार की चिंता मत करिए। अगर आप गरीबी में जी रहे हो तो मैं भी जी लूंगी, वैसे भी मुझे काम करने की आदत है। तब सास बोली, बहू तुम इतनी गुणवान हो, इतनी रूपवान हो, लेकिन मुझे यह समझ में नहीं आ रहा है कि तुम्हारे पिता ने तुम्हारा विवाह मेरे घर में कैसे कर दिया। फिर अपनी सास से आज्ञा लेकर कुलक्ष्मी एक टोकरी में ककड़ी लेकर बेचने के लिए चल देती है। वह ककड़ी लेकर शिव मंदिर के पास बैठ जाती है और वहीं पर ककड़ियां बेचने लगती है। धीरे धीरे उसकी सारी ककड़ियां बिक जाती हैं, सिर्फ दो ही बचती हैं। वह उन्हें भी बेचना चाहती है। तभी भगवान शिव और मां पार्वती वहां से घूमते हुए निकलकर जा रहे होते हैं। उन दोनों ने अपना असली वेश छुपाकर एक बूढ़े साधु और साध्वी के रूप में होते हैं। मां पार्वती ने कहा, प्रभु जी कितनी सुंदर ककड़ियां हैं, मेरी तो इन्हें खाने की इच्छा हो रही है, क्या हम ये ले सकते हैं? भगवान शिव ने मना कर दिया और कहा, अगर हम इससे ककड़ियां लेंगे तो हमें उसे कुछ देना होगा। तब माता पार्वती ने कहा, नहीं, मुझे तो बिना पैसे के ही ककड़ी लेनी है। माता पार्वती जिद करने लगती हैं और कुलक्ष्मी के पास जाती हैं और कहती हैं, पुत्री मुझे बहुत भूख लगी है, क्या तुम मुझे ये ककड़ी दे सकती हो? लेकिन मेरे पास तुम्हें देने के लिए पैसे नहीं हैं। तब कुलक्ष्मी ने कहा, हे माँ, आप तो मेरी माँ के समान हैं, अगर आपको भूख लगी है तो आप ये ककड़ियाँ खा सकती हो, मुझे पैसे नहीं चाहिए। मेरी माँ बचपन में ही मर गई थी और मेरे पिता भी मुझसे घृणा करते हैं, वह मुझे देखना भी पसंद नहीं करते। मेरे पति अंधे हैं और मेरी सास भीख मांगती है। मेरे पास एक माँ की कमी थी, तो आप ही मेरी माँ हैं, आप प्यार से इस ककड़ी को खाएं। माँ पार्वती ने खुशी खुशी वो फल खाया।
और कहा, बेटी मैं बहुत दूर से आई हूँ, मेरे पैर बहुत दुख रहे हैं, क्या तुम मेरे पैर दबा दोगी? कुलक्ष्मी माँ के पैर दबाती है। माँ पार्वती वहीं सो जाती हैं और उनको बहुत पसीना आ जाता है। तब कुलक्ष्मी ये देखती है तो अपनी साड़ी के पल्लू से माँ को हवा करने लगती है। माँ पार्वती यह सब देख रही थी। वह सोच रही थी कि कुलक्ष्मी कितनी अच्छी है, इसके दिल में कितनी ममता और दया है और भगवान शिव इसकी परीक्षा लेते रहते हैं। वह मन ही मन भगवान शिव से कहती है, हे प्रभु, यह तो बहुत अच्छी है और तुम्हारी भक्तिन भी है, आप इसकी परीक्षा लेना बंद कीजिए और आप इसे धन धान से संपन्न कर दीजिए। तो भगवान शिव ने कहा, देवी आप भी तो लक्ष्मी हैं, भवानी हैं, आपके पास भी तो सब कुछ है, तो क्यों नहीं इस कुलक्ष्मी को आप ही धनवान कर देती। तब माँ पार्वती ने माँ लक्ष्मी के साथ मिलकर कुलक्ष्मी को वरदान दिया और कहा कि बेटी तुम्हें क्या चाहिए? कुलक्ष्मी ने कहा, माँ मुझे कुछ नहीं चाहिए। फिर माँ पार्वती ने एक मुट्ठी विभूति कुलक्ष्मी को दी और कहा, इसको अपने घर ले जाना। शाम को कुलक्ष्मी अपने घर आती है और अपनी सास को सारी बात बताती है। तो सास कहती है, बेटी यह तो बहुत अच्छी बात है, अगर साधु महात्मा विभूति देते हैं तो उनका सम्मान करना चाहिए, तुम इसको अच्छे से रख दो। और वह अपने पति से पूछती है, वह कहता है कि तुम इस विभूति को पूरा बक्से में और घर के चारों कोनों में हर जगह डाल दो, पूरा घर पवित्र हो जाएगा। लक्ष्मी ने ऐसा ही किया। फिर वे सब खाना खाकर सो जाते हैं। सुबह जब कुलक्ष्मी उठती है तो क्या देखती है कि उसकी झोपड़ी की जगह आलीशान महल था। उसे बहुत आश्चर्य होता है। फिर वह अपनी सास को उठाती है। सास भी अचंभित रह जाती है। वो कहती है, बेटी यह सब क्या है? तो कुलक्ष्मी कहती है, माँ जी ये भगवान शिव और माँ पार्वती की कृपा है। वह विभूत देने वाले साधु साध्वी कोई और नहीं बल्कि स्वयं माँ पार्वती और भगवान शिव ही थे। मैं उन्हें पहचान नहीं सकी। तभी उसका पति आता है और कहता है, देखो मेरी आंखें वापस आ गई हैं, मैं देख सकता हूँ। यह सब देखकर कुलक्ष्मी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और फिर दिल से भगवान शिव और माँ पार्वती को धन्यवाद करती है। ये सब मिलकर भगवान शिव का मंदिर बनाते हैं और हर रोज भजन कीर्तन तथा साधु संतों को भोजन कराते हैं और गरीब बेबस लोगों की मदद किया करते हैं।
और इसी तरह वे अपना जीवन बिताने लगते हैं। उधर कुलक्ष्मी के पिता धीरे धीरे गरीब होते जा रहे थे। जब राजा को पता चला कि उनकी बेटी कुलक्ष्मी धनवान हो गई है, वह रानी बन गई है, तो उन्हें अपनी गलती का पछतावा होता है और वे सोचते हैं कि मेरी ये बेटी तो लक्ष्मी थी, कुलक्ष्मी नहीं, मैंने ही इसे अपशगुनी समझ लिया था और उसका विवाह एक अंधे लड़के से कर दिया था। उधर कुलक्ष्मी का पति कहता है कि हमने शिव मंदिर बनाया है तो मैं अपने ससुराल न्योता देने जा रहा हूँ। वह राजा के यहाँ जाता है तो राजा उसे देखते ही सोचते हैं कि यह कौन राजकुमार है, इतना सुंदर है। फिर राजा पूछते हैं कि बेटा तुम कौन हो? तो कुलक्ष्मी के पति ने कहा, मैं वही अंधा और गरीब हूँ जिसके साथ आपने अपनी पुत्री कुलक्ष्मी का विवाह किया था। राजा बहुत शर्मिंदा होते हैं और सोचते हैं कि मेरी बेटी तो बहुत भाग्यवान है, जहाँ जाती है बरकत करती है और मैंने उसका अपमान किया। फिर राजा अपने दामाद से क्षमा मांगते हैं और अपनी बेटी को भी वहां बुला लेते हैं। पहली बार राजा अपनी बेटी को हृदय से लगाते हैं, उसका सम्मान करते हैं और इस तरह कुलक्ष्मी फिर अपने पिता के घर आती जाती रहती है। धीरे धीरे राजा भी धनवान हो जाते हैं और कुलक्ष्मी की छोटी बहन लक्ष्मी उसके ऐसे दिन फिरते हैं कि वो गरीब हो जाती है। उसकी सास उसे लगातार ताने मारती है, उसके घर लड़ाई झगड़े होने लगते हैं। वह परेशान होकर अपने पिता के घर आ जाती है और अपने पिता से कहती है, पिताजी मेरे घर में सब बर्बाद हो गया है, मेरी सास मुझे ताने मारती है, घर में हमेशा कलेश बना रहता है। उनका कहना है कि मेरे आने से वहां सब बर्बाद हो गया है, मैं क्या करूं? ये सब बातें कुलक्ष्मी भी सुनती है तो वह अपनी बहन से कहती है, बहन तुम मेरी बात ध्यान से सुनो, तुम भगवान शिव और माँ पार्वती की पूजा पाठ करो, उनका मंदिर बनवाओ, दान दक्षिणा करो, गरीबों की मदद करो। जब ये सब करोगी तो तुम पर भी भगवान शिव और माँ पार्वती, माँ लक्ष्मी कृपा करेंगी। मेरे साथ भी यही हुआ था, अगर तुम ऐसा करोगी तो जरूर तुम्हारा भी भाग्य बदलेगा। लक्ष्मी कुलक्ष्मी कुछ नहीं होता, हमारे कर्म ही हमें लक्ष्मी और कुलक्ष्मी बनाते हैं। अगर तुम्हारा कर्म अच्छा होगा, भावना अच्छी रहेगी, तो तुम्हारे घर में भी माँ लक्ष्मी और माँ पार्वती का वास होगा। अपनी बेटी की ऐसी बातें सुनकर राजा को बहुत बड़ी सीख मिलती है।
लक्ष्मी भी भगवान शिव की पूजा पाठ करने लगती है और धीरे धीरे वह धनवान हो जाती है। भगवान शिव की कृपा से सब ओर फिर से धन और सुखी हो जाते हैं और खुशी खुशी अपना समय बिताते हैं। जय माँ लक्ष्मी, जय माँ पार्वती। एक ब्राह्मण था, वह रोज पीपल में जल चढ़ाता था। पीपल में एक लड़की रहती थी और वो कहती थी,
पिताजी, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी।
ब्राह्मण सूखने लगा। ब्राह्मणी बोली, तुम्हें क्या हुआ, तुम क्यों सूख रहे हो? पीपल में से एक लड़की कहती है, पिताजी मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। तो कल उसे अपने साथ ले आना, जहां 6 लड़कियां हैं वहां सातवीं भी सही। दूसरे दिन ब्राह्मण उस लड़की को अपने घर लेकर आ गया। उस दिन जब वह आटा मांगने गया तो थैला भर के आटा मिला। ब्राह्मणी आटा छानने लगी तो लड़की बोली,
माँ, मैं आटा छानूंगी।
ना बेटी पावनी, तू धौली धौली हो जाएगी।
नहीं माँ, आटा तो मैं ही छानूंगी।
ऐसा कहकर उसने आटा छानना शुरू कर दिया तो पूरी परात भर गई। जब ब्राह्मणी खाना बनाने लगी तो लड़की बोली,
माँ, मैं खाना बनाऊंगी।
ब्राह्मणी ने कहा, ना बेटी, तेरी उंगली जल जाएगी। नहीं, खाना मैं ही बनाऊंगी। ऐसा कहकर वह रसोई में गई और उसने 36 प्रकार के भोजन तैयार कर दिए। उसने सबको पेट भर के खाना खिला दिया। वे और दिन तो भूखे रह जाते थे, किंतु उस दिन सबने पेट भर के खाना खाया। ब्राह्मणी का भाई आया तो वह बोला,
जीजी मुझे तो भूख लगी है, रोटी खाऊंगा।
ब्राह्मणी सोचने लगी, अब तो सबने खाना खा लिया, अब इसे कहाँ से खिलाऊंगी। लड़की
बोली, माँ क्या बात है?
ब्राह्मणी ने कहा, तेरा मामा आया है, खाना खाएगा। लड़की रसोई में गई। उसने 36 प्रकार के भोजन फिर से तैयार कर दिए और मामा को जिमा दिया। ब्राह्मणी का भाई
बोला, जीजी ऐसा भोजन कभी न खाया जैसा आज खाया है।
ब्राह्मणी बोली, भाई यह तेरी भांजी पावनी है, इसी ने बनाया है। मामा खाना खा के चला गया। शाम हुई तो लड़की
बोली, माँ चौका लगा के चौके का दीवा जला दो, मैं कोठे में सोऊंगी।
ब्राह्मणी बोली, ना बेटी, तू डर जाएगी। लड़की बोली,
नहीं माँ, मैं तो कोठे में ही सोऊंगी।
और वह कोठे में सो गई।
वह आधी रात को उठी और उसने चारों तरफ देखा तो धन ही धन हो गया। वह उस घर से जाने लगी तो बाहर बूढ़ा ब्राह्मण सो रहा था। ब्राह्मण ने पूछा,
बेटी तू कहाँ चली?
लड़की बोली,
मैं तो लक्ष्मी माता हूँ, इसकी 6-6 बेटियां हैं, इसकी दरिद्रता दूर करने आई थी। तुम्हें करवानी है तो तुम भी करवा लो।
उस लड़की ने उसके घर में भी चारों तरफ देखा तो धन ही धन हो गया। सवेरे उठकर ढूंढ मची कि पावनी बेटी कहाँ गई। ब्राह्मण
बोला, वो तो लक्ष्मी माता थी, तेरे साथ साथ मेरा भी दरिद्र दूर करके चली गई।
जैसे लक्ष्मी माता ने उसका दरिद्र दूर किया, ऐसा सबका करे। कहते सुनते हुंकारा भरते सब पर लक्ष्मी माता दया करे। भगवान विष्णु, जिन्हें हम नारायण कहते हैं, हिंदू देवताओं के सर्वोच्च देवताओं में से एक हैं। वो पृथ्वी पर सभी जीवित प्राणियों की रक्षा करते हैं और भक्तों को लंबे जीवन, शांति, खुशी और सफलता का आशीर्वाद देते हैं। और देवी लक्ष्मी या महालक्ष्मी धन, उर्वरता और भाग्य की देवी हैं, जिन्हें हम श्री कहते हैं। और दिव्य लक्ष्मी नारायण एक साथ स्वर्गीय निवास वैकुंठ में वास करते हैं। एक बार श्री हरि और माँ लक्ष्मी एक साथ शेष शैया पर विश्राम कर रहे थे। तभी श्री हरि बोले,
देख रही हो लक्ष्मी, लोगों में कितनी भक्ति बढ़ गई है। सब नारायण नारायण करते हैं।
भगवान की बात सुनकर लक्ष्मी जी बोली,
आपको पाने के लिए नहीं भगवान, ये मुझे पाने के लिए भक्ति करते हैं।
उस पर श्री हरि बोले,
कहीं तुमने किसी को लक्ष्मी लक्ष्मी का जाप करते हुए सुना है? सभी लोग नारायण नारायण का ही जाप करते हैं।
इस सारे संवाद के बाद लक्ष्मी जी बोली,
प्रभु, अगर आपको विश्वास ना हो तो परीक्षा हो जाए।
इसके बाद भगवान विष्णु बोले,
हाँ ठीक है लक्ष्मी, जैसा तुम चाहो।
उसके बाद भगवान विष्णु एक गांव में एक ब्राह्मण का रूप धारण करके चले गए और एक घर का दरवाजा खटखटाया। घर के यजमान ने द्वार खोलकर पूछा, आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं? तो प्रभु बोले,
हम तुम्हारे नगर में परमात्मा का कथा कीर्तन करना चाहते हैं।
जिस पर यजमान बोला, ठीक है महाराज।
जब तक कथा होगी आप मेरे घर में ही रहना। बाद में गांव के कुछ लोग इकट्ठा हो गए, सारी तैयारी कर दी गई। पहले दिन कुछ लोग आए। अब जबकि खुद भगवान ही कथा कर रहे थे तो संगत बढ़ने लगी। दूसरे और तीसरे दिन और भी अधिक भीड़ हो गई। विष्णु जी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। वे मन ही मन सोचने लगे, कितनी भक्ति है लोगों के भीतर। उधर लक्ष्मी जी ने भी सोचा कि मैं भी तो चलकर देखूं कि पृथ्वी पर क्या चल रहा है। तब देवी ने बूढ़ी माता का रूप धारण किया और उसी नगर में पहुंच गई जहां पर श्री हरि गए थे। वहां पर एक महिला अपने घर का बस ताला बंद करके कथा में जाने की तैयारी कर रही थी कि देवी उसके द्वार पर पहुंची और बोली।
बेटी, जरा थोड़ा पानी पिला दे।
देवी की बात सुनकर महिला बोली, माता जी 3:30 बज गए हैं, मुझे प्रवचन में जाना है। जिस पर लक्ष्मी माता बोली।
पिला दे बेटी, बहुत प्यास लगी है।
तब वह महिला जल्दी जल्दी घर के अंदर गई और एक लोटा पानी भर लाई और उसने माँ लक्ष्मी को पानी पिला दिया। जब माँ लक्ष्मी ने वह लोटा वापस उस महिला को लौटाया तो वह सोने का हो गया था। यह देखकर महिला की आंखें फट गईं। उस पर सोच में पड़ गई कि मैंने लोटा दिया तो पीतल का था, अब वापस लिया तो ये सोने का हो गया, ये कैसा चमत्कार है और ये माता क्या चमत्कारिक माता है। अब उस महिला ने सोचा, जब मैंने पानी दिया तो मेरा लोटा सोने का हो गया, अगर ये मैया यहाँ पर खाना भी खाएंगी तो मेरे थाली, कटोरी, चम्मच सब कुछ सोने का हो जाएगा। तो उसने हाथ जोड़कर माता जी से कहा, मैया आपको भूख भी लगी होगी ना, खाना भी खा लीजिए। लालच की इच्छा रहते हुए सोचा कि खाना खाएंगी तो बर्तन भी सोने के हो जाएंगे। माता उसकी मंशा समझ गई थी और कहने लगी,
तुम जाओ बेटी, तुम्हारे प्रवचन का समय निकला जा रहा है।
जिसके बाद वह महिला प्रवचन में चली गई। लेकिन अपने आसपास की सभी महिलाओं को उसने ये सारी बात बताई। अब महिलाएं ये सुनकर चलते सत्संग के बीच में से उठ गईं और अगले दिन से उस कथा में लोगों की संख्या कम होने लगी। तो भगवान हरि ने पूछा कि लोगों की संख्या इतनी कम कैसे हो गई है? तब किसी ने कहा, नगर में एक चमत्कारिक माता जी आई हैं, जिसके घर में भी दूध पीती हैं तो उनका ग्लास सोने का हो जाता है, थाली में रोटी सब्जी खाती हैं तो थाली सोने की हो जाती है। उनके चलते लोग प्रवचन में नहीं आ रहे हैं। अब तो विष्णु जी समझ गए कि देवी लक्ष्मी का आगमन पृथ्वी पर हो चुका है।
इतनी बात सुनते ही जो यजमान सेठ जी थे वो भी उठ खड़े हुए और चुपके से निकल लिए और माता लक्ष्मी के पास जाकर बोले, माता मैं तो भगवान की कथा का आयोजन कर रहा था और आपने मेरे घर को ही छोड़ दिया। देवी बोली,
तुम्हारे घर में तो मैं सबसे पहले आने वाली थी, लेकिन क्या करूं, तुमने अपने घर में जिस कथाकार को ठहराया है ना, वो चला जाए तब तो मैं आऊं।
सेठ जी बोले, बस इतनी सी बात, उन्हें अभी धर्मशाला में कमरा दिलवा देता हूँ। अब जैसे ही भगवान कथा करके घर आए तो सेठ जी बोले, महाराज आप अपना बिस्तर बांध लो और जाओ, आपके रहने की व्यवस्था मैंने पास वाली ही धर्मशाला में कर दी है। इस पर महाराज बोले, अभी तो कथा के 2-3 दिन बचे हैं, यहीं रहने दो ना। सेठ बोले, नहीं नहीं, जल्दी जाओ, मैं कुछ नहीं सुनने वाला, मुझे किसी और मेहमान को अपने घर में ठहराना है। इतने में ही देवी लक्ष्मी वहां आ गईं और कहा,
सेठ जी आप थोड़ा बाहर जाओ, मैं इन्हें विदा कर देती हूँ।
माता लक्ष्मी जी भगवान से बोली, प्रभु अब तो मान गए। देवी की बात सुनकर भगवान विष्णु बोले,
हाँ लक्ष्मी, तुम्हारा प्रभाव मुझे प्रत्यक्ष दिखाई दे रहा है, लेकिन तुमने एक बात देखी कि तुम वहीं जाती हो जहां संत धार्मिक अनुष्ठान करते हैं, साफ तरीके से कमाई करने वाले लोग रहते हैं। इसका अर्थ है संत जहां भी कथा करेंगे आप वहां अवश्य आगमन करोगी।
इतना कहकर श्री हरि ने वैकुंठ के लिए प्रस्थान कर दिया। अब प्रभु के जाने के बाद अगले दिन सेठ के घर सभी गांव वालों की भीड़ हो गई। सभी चाहते थे कि माता सभी के घरों में आए, लेकिन विष्णु जी के जाने के बाद देवी लक्ष्मी ने सेठ और बाकी सभी गांव वालों से कहा, अब
मैं भी जा रही हूँ।
तो सभी कहने लगे, माता ऐसा क्यों, क्या हमसे कोई भूल हुई है? लक्ष्मी माता ने कहा, मैं वहीं रहती हूँ जहाँ नारायण का वास होता है। आपने नारायण को तो यहाँ से निकाल दिया है, तो मैं यहाँ कैसे रहूं? और वो चली गईं। एक बार एक शहर में एक बहुत ही गरीब और ईमानदार व्यापारी रहा करता था। उस व्यापारी की एक लड़की थी। वह लड़की रोज पीपल के पेड़ में जाकर जल चढ़ाया करती थी। उस पीपल की खास बात यह थी कि उस पीपल के पेड़ से लक्ष्मी माता प्रकट होती थीं और थोड़ी ही देर में वह अपने आप वहां से चली जाया करती थीं।
एक दिन जब उस व्यापारी की लड़की रोज की तरह पीपल के पेड़ में जल चढ़ाने के लिए आई, तब पीपल के पेड़ से लक्ष्मी माता प्रकट हुई। लक्ष्मी माता ने व्यापारी की लड़की से कहा, क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? लेकिन उस पर व्यापारी की लड़की ने कहा, पहले मैं घर जाकर अपने पिताजी से पूछ लूं, फिर उसके बाद आपको बताऊंगी। उसके बाद उस व्यापारी की लड़की घर गई। घर पहुंचकर उसने अपने पिताजी से कहा, पिताजी, आज जब मैं पीपल के पेड़ में जल चढ़ा रही थी तब लक्ष्मी माता वहां पर प्रकट हुई थीं और उन्होंने मुझसे कहा कि क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? तब उस व्यापारी ने लड़की से कहा, स्वयं लक्ष्मी माता तुमको अपना दोस्त बनाने के लिए बोल रही हैं, इससे बड़ा सौभाग्य और क्या होगा, तुम उनको अपना दोस्त बना लो। उसके बाद अगले ही दिन जब व्यापारी की लड़की पीपल के पेड़ में जल चढ़ाने के लिए गई, तभी वहां फिर से लक्ष्मी माता आई और उन्होंने उस व्यापारी की लड़की से एक बार फिर से पूछा, क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? तुमने अपने पिताजी से पूछ लिया क्या? तब लड़की बोली, हाँ माता, मैं आपकी दोस्त बनूंगी। लक्ष्मी माता और उस व्यापारी की लड़की आपस में अच्छी दोस्त बन गईं। थोड़े ही दिनों में लक्ष्मी माता और व्यापारी की लड़की के बीच गहरी मित्रता हो गई। एक दिन जब व्यापारी की लड़की पीपल पर पानी चढ़ाने के लिए गई, तब लक्ष्मी माता ने उससे कहा, तुम मेरे घर पर भोजन करने के लिए आओ। व्यापारी की लड़की ने घर जाकर अपने पिताजी से पूछा कि पिताजी, लक्ष्मी माता मुझे अपने घर पर बुला रही है भोजन करने के लिए, क्या मैं वहां जा सकती हूँ? उस व्यापारी ने अपनी बेटी से कहा कि लक्ष्मी माता ने तुमको भोजन पर बुलाया है, वहां पर जा सकती हो, ये बड़े सौभाग्य की बात है। व्यापारी की लड़की लक्ष्मी माता के घर भोजन करने चली गई। जैसे ही व्यापारी की लड़की लक्ष्मी माता के घर पहुंची, तब लक्ष्मी माता ने अपनी सहेली का स्वागत किया और उन्होंने अपनी सहेली को शॉल ओढ़ने के लिए दी, सोने के सिक्के, सोने की थाल और सोने की चौकी और अपनी सहेली को 36 प्रकार के स्वादिष्ट भोजन बनाकर खिलाए। लक्ष्मी माता के घर से भोजन करके जब वह लड़की जाने लगी, तब लक्ष्मी माता ने उससे कहा कि मैं भी तुम्हारे घर भोजन करने के लिए आऊंगी। अब वह व्यापारी की लड़की सोच में पड़ गई। उसने सोचा, लक्ष्मी माता के घर तो सभी प्रकार का वैभव है, लेकिन मर्यादा स्वरूप उसने कह दिया, बिल्कुल बिल्कुल, आप भी हमारे घर भोजन करने आइए। व्यापारी की लड़की अपने घर चली गई। घर पहुंचकर वह एक जगह जाकर शांति से बैठ गई। वो अपनी लड़की को इतना शांत और विचारों में डूबा हुआ देखकर व्यापारी ने अपनी लड़की से पूछा, क्या हुआ बेटा, तुम इतनी चिंतित क्यों लग रही हो? तभी बेटी ने बताया, पिताजी, लक्ष्मी माता हमारे घर भोजन करने के लिए आने के लिए बोल रही हैं। कल वह हमारे घर पर भोजन करने आएंगी। उन्होंने तो मेरा स्वागत बहुत ही अच्छे तरीके से किया था। मुझे सोने के सिक्के, सोने के थाल, सोने की चौकी और 36 प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन बनाकर खिलाए। लेकिन अब मैं सोच रही हूँ कि उनको क्या खिलाऊंगी, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। तभी व्यापारी ने अपनी लड़की से कहा कि तुम अपने घर को गोबर से अच्छी तरीके से चारों तरफ से लीप लो और पूरे घर की सही ढंग से सफाई कर लेना। एक दिया जलाकर जो चारों तरफ से जलता हो उसको लेकर लक्ष्मी माता का नाम लेना और रसोई के पास बैठ जाना। व्यापारी की लड़की ने अपने पिताजी की बात मानते हुए वैसा ही किया जैसा उसके पिताजी ने उससे करने के लिए कहा था। उसके बाद व्यापारी की लड़की घर की साफ सफाई करके रसोई के पास लक्ष्मी जी का नाम लेकर और एक लड्डू लेकर बैठ गई। तभी अचानक से एक जगह पर एक रानी स्नान कर रही थी, तो उसका सोने का हार जो बहुत कीमती था एक चील वहां से उड़ा कर ले गई। उस चील ने उस हार को उस व्यापारी की लड़की के पास गिरा दिया और उस व्यापारी की लड़की के हाथ से लड्डू छीन कर ले गया। व्यापारी की लड़की सोने के हार को देखकर बहुत प्रसन्न हो गई और वह तुरंत उस हार को लेकर बाजार गई। बाजार पहुंचकर उसने सुनार को वह सोने का हार दिया और उसके बदले में उस व्यापारी की लड़की ने सुनार से कुछ पैसे लिए, जिससे वह 36 प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन बना सके और सोने के सिक्के, सोने की चौकी, थाली उस हार के बदले सुनार से ले ली और वह यह सब सामान लेकर अपने घर आ गई। घर पहुंचकर उसने तरह तरह के 36 प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन बनाए। व्यापारी की लड़की ने गणेश जी से कहा, अब आप लक्ष्मी माता को लेकर आइए।
गणेश जी लक्ष्मी माता को लेकर उस व्यापारी के घर में आ गए। व्यापारी की लड़की ने लक्ष्मी माता का खूब स्वागत किया, उन्हें बैठने के लिए चौकी दी। उसने लक्ष्मी माता से कहा कि आओ बहन, अब इस चौकी पर बैठ जाओ। लक्ष्मी माता ने अपनी दोस्त से कहा कि मैं आज तक किसी के घर में चौकी में नहीं बैठी। व्यापारी की लड़की ने कहा, आज आपको मेरे घर पर चौकी पर बैठना ही पड़ेगा, अब दोस्ती की है तो निभानी तो पड़ेगी। लक्ष्मी माता ने अपनी दोस्त की बात मानकर चौकी पर बैठ गई और फिर व्यापारी की लड़की ने लक्ष्मी माता को 36 प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन कराए। और जैसे लक्ष्मी माता ने अपने घर पर व्यापारी की लड़की का स्वागत किया था और उसको तरह तरह के व्यंजन बनाकर खिलाए थे, ठीक उसी प्रकार व्यापारी की लड़की ने भी लक्ष्मी माता को अपने घर पर खूब स्वागत किया और उसे विभिन्न प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन परोसे। और जैसा जैसा लक्ष्मी माता ने किया था वैसा वैसा ही व्यापारी की लड़की ने भी किया, जिससे लक्ष्मी जी अपनी दोस्त से बहुत खुश हो गईं और उन्होंने अपनी दोस्त को बहुत सारा धन दिया। और अब उस व्यापारी की और लड़की की सारी गरीबी दूर हो गई थी। उन लोगों ने अपना जीवन खुशी खुशी व्यतीत करना शुरू कर दिया।
इसी प्रकार की अन्य व्रत एवं पौराणिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुंचाकर धर्म लाभ प्राप्त कर सकें।